नमस्कार दोस्तों, पॉलिटी से जुड़े इंपॉर्टेंट जजमेंट्स की इस सीरीज में मैं शगुन आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Indira Nehru Gandhi versus Raj Narain case 1975 की। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दें कि मेरी सभी वीडियो अपडेट्स के लिए आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, बात तब की है जब इंदिरा गांधी ने 1971 के जनरल इलेक्शंस में जीत हासिल की थी। उनके ऑपोजिशन में खड़े raj narain ने इंदिरा गांधी को इलेक्शंस में करप्ट प्रैक्टिसेस अपनाने के लिए अक्यूज किया। इस केस में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने 12 जून 1975 को अपनी जजमेंट सुनाते हुए प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी को इलेक्टोरल मैलप्रैक्टिसेस के लिए गिल्टी ठहराया। इसे लेकर इंदिरा गांधी ने सुप्रीम कोर्ट में अपील दर्ज की, जिसके चलते सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट की जजमेंट पर स्टे लगा दिया। और जब ये अपील सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग चल रही थी, उसी दौरान 26 जून 1975 को इंदिरा गांधी सरकार ने इमरजेंसी घोषित कर दी। ये केस 1975 में इंदिरा गांधी द्वारा नेशनल इमरजेंसी घोषित करने का एक अहम कारण माना जाता है। कुछ ही दिनों बाद इमरजेंसी के दौरान ही 10 अगस्त 1975 को पार्लियामेंट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट की जजमेंट को इनवैलिड करार करने के लिए पास की thirty ninth अमेंडमेंट एक्ट 1975। इस एक्ट के थ्रू कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 329 ए ऐड किया गया, जिसमें ये कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट के पास president, vice president, prime minister और स्पीकर और लोकसभा के इलेक्शन से रिलेटेड डिस्प्यूट्स के ट्रायल की पावर्स नहीं है। अगले ही दिन यानी कि 11 अगस्त 1975 को सुप्रीम कोर्ट ने ऑलरेडी पेंडिंग चल रहे इस केस की जजमेंट दी। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी जजमेंट में इलाहाबाद हाई कोर्ट की जजमेंट को ओवररूल करते हुए इलेक्शन को अपहेल्ड किया, लेकिन आर्टिकल 329 ए क्लॉज 4 को ये कहकर इनवैलिडेट किया कि ये कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक स्ट्रक्चर को वॉयलेट करता है। ये कहा गया कि आर्टिकल 329 A is violating rule of law and principle of natural justice. साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने जुडिशियल रिव्यू और फ्री एंड फेयर इलेक्शन को बेसिक स्ट्रक्चर का एक अहम हिस्सा बताया। इस केस की जजमेंट को बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रीन को इंप्लीमेंट करने वाली पहली जजमेंट माना जाता है। सुप्रीम कोर्ट की इस जजमेंट के रिस्पॉन्स में पार्लियामेंट ने फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 पास किया। दोस्तों, यहाँ ये जान लेना भी ज़रूरी है कि इस अमेंडमेंट ने लगभग टू थर्ड ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन को बदल कर रख दिया, जिसके चलते इसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है।
तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने समझा कि कैसे केशवानंद भारती केस 1973 में फ्रेम हुई बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रीन को पहली बार इंप्लीमेंट किया गया और इस डॉक्ट्रीन का इवोल्यूशन भी हुआ। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो यूजफुल लगी होगी। पॉलिटी के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को ब्रीफ में समझने के लिए जुड़े रहिए study iq एजुकेशन से। Thank you for watching.